नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Abhay Singh fearless world में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं critical lift assessment and plan जो फॉर्म होता है उसको कैसे भरें। जब भी हम क्रिटिकल लिफ्ट करने जाते हैं तो एक फॉर्म फिलअप करते हैं जिससे कि वो सारी चीज़ें सिस्टमेटिक तरीके से आ जाए और सारे जो कंसर्न्ड पर्सन है उनका साइन हो जाए, ताकि सबकी जिम्मेदारी हो, ताकि पूरा काम सुरक्षित हो पाए। तो आज की इस वीडियो में हम लोग वही फॉर्म देखने वाले हैं कैसे भरते हैं। ये एक टिपिकल फॉर्म है, कंपनी टू कंपनी ये वेरी कर सकता है, लेकिन कंटेंट हर जगह सेम होने वाला है। तो आई होप आप इसको एंजॉय करेंगे।
तो आखिर क्रिटिकल लिफ्ट कहते किसको है? हर कंपनी में ये चीज़ें वेरी करती हैं। जैसे मैं जो टेम्पलेट आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये एक टेम्पलेट है जिसको क्रिटिकल लिफ्ट करने से पहले भरते हैं ताकि सब कुछ सही हो, यानी कि पहले से अच्छे से प्लानिंग हो जाए ताकि lifting सही से हो। तो यहाँ पे आपको लोड फाइव टन एबव हो तो हम उसको क्रिटिकल लिफ्ट बोले हैं। टेंडम लिफ्ट हो तब उसको क्रिटिकल लिफ्ट बोला गया है। सस्पेंडेड मैन बास्केट अगर यूज़ किया जा रहा है तो ये क्रिटिकल लिफ्ट में आएगा। और more than 75 percent crane rated capacity हो अप टू 90 परसेंट तक क्रिटिकल लिफ्ट में लिया गया। तो अगर ऐसा कोई भी कंडीशन हो रहा है तो आप इस फॉर्मेट को भरना है। इस फॉर्मेट को भरने से पहले मैं आपको इसका एक समरी दिखाता हूँ। ये इसका माइंड मैप है। ये क्रिटिकल लिफ्ट असेसमेंट प्लान जो है ये फोर सेक्शन में है, section A, section B, section C और सेक्शन डी। सेक्शन ए जो है वो lifting डिटेल्स के बारे में है। सेक्शन बी जिसमें स्केच आएगा, यानी कि लोड कहाँ से उठाना है, कहाँ रखना है, उसका एक ड्राइंग आएगा। सेक्शन सी में क्रिटिकल लिफ्ट ऑथराइजेशन के बारे में बात होगी और सेक्शन डी में पर्सनल लिफ्ट ऑथराइजेशन, यानी कि आप मैन बास्केट वगैरह का प्रयोग कर रहे हैं तो सेक्शन डी की तरफ जाना है। और उसके बाद एक कुछ नो गो क्राइटेरिया होगी जिसमें अगर कोई क्वेश्चन अगर नो हो रहा है तो आपको ये lifting नहीं करना। तो सबसे पहले आपको ये कौन सा सेक्शन भरना है इसके लिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। तो सबसे पहले आपको भरना है कॉन्टैक्ट पर्सन का नेम, यानी कि इस lifting के लिए किसको कॉन्टैक्ट करना है, ये lifting के लिए कौन ऑथराइज है। कॉन्टैक्ट पर्सन आप यहाँ भर दीजिए, जो भी नाम है, ए बी सी जो भी है आप यहाँ पे भर दीजिए। कॉन्टैक्ट नेम भर दीजिए, जो भी मोबाइल नंबर है। उसके बाद आपको ये क्वेश्चन, उसके पहले आपको description of the lift to be perform, आप क्या लिफ्ट करने जा रहे हैं। जैसे मैं एक सेवेंटी टन का वेसल लिफ्ट करने जा रहा हूँ, ठीक है, ये एक एग्जाम्पल है, आप समझिए। उसके बाद आपको ये क्वेश्चन का रिप्लाई देना है। कोई भी क्वेश्चन अगर, अगर नो आता है तो कंटिन्यू द नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर यस आता है तो आपको इंस्ट्रक्शन फॉलो करना है, अगर नो आता है तो नेक्स्ट क्वेश्चन में जाना है। जैसे क्या आप पर्सनल भी होस्टेड हो रहा है, कोई आदमी को उठाने जा रहे हैं, देन अगर यस है तो आपको ए बी डी ये तीनों भरना है।
अगर आप मोर देन वन क्रेन का यूज़ कर रहे हैं तो यानी कि आपको ए बी सी भरना है। अगर आपको 75 परसेंट ज़्यादा रेटेड कैपेसिटी उठा रहे हैं तो आपको सेक्शन ए बी सी भरना है। अगर यस है तो, नो है तो ज़रूरी नहीं है, तो आप यस या नो आप देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद क्या rigging supervisor in charge determine the lift meet any of the condition listed for the wind exist. अब विंड स्पीड की बात होगी, यानी कि ये कंपनी टू कंपनी वेरी कर सकता है, तो 25 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा अगर हवा का स्पीड है तो लिफ्ट को नहीं करना है। तो आपको ये देख लेना है और आपको करंट स्पीड मेंशन कर देता है। मान लेते हैं करंट स्पीड कितना है, इतना, ठीक है, तो इससे ज़्यादा नहीं जाना है। अगर इसमें कोई कंडीशन में आपको नो आता है, मान लेते हैं कि नो आता है, तो आपको section A and B complete करना है। कहीं कहीं जगह पे साइट स्पेसिफिक विंड लिमिट भी रहता है, तो आपको यहाँ भरना है। मान लेते हैं इस, इस साइड के लिए 25 है तो 25 ठीक है, कई जगह पर 30 है तो आप 30 भी मेंशन कर सकते हैं। आपको उसके बाद सेक्शन ए भरना है। सेक्शन ए में क्या भरना है कि टाइप ऑफ लिफ्ट, यानी कि सर्कल करना है। आप फाइव टन से ज़्यादा उठा रहे हैं, टेंडम लिफ्ट करने जा रहे हैं, सस्पेंडेड मैन बास्केट लिफ्ट करने जा रहे हैं, या मोर देन 75, क्योंकि इन्हीं चीज़ों के लिए ये प्लान हम लोग कर रहे हैं। उसके बाद कंपनी का नाम भरना है। आप किसी कॉन्ट्रैक्टर से हैं तो यहाँ पे उस कॉन्ट्रैक्टर का नाम रहेगा, रिगिंग सुपरवाइजर का साइन रहेगा, lifting लोकेशन डालना है, प्री लिफ्ट मीटिंग डेट डालना है, कब हुआ था, और मान लेते हैं आज हम प्री लिफ्ट मीटिंग कर रहे हैं तो कल लोड लिफ्ट करना है तो हम lifting डेट कल का डालेंगे, है ना। उसके बाद जो है ऑपरेटर सिग्नेचर होगा, ऑपरेटर कौन, क्रेन ऑपरेटर, रिगर सिग्नेचर होगा, और जो सिग्नल पर्सन होगा जो सिग्नल देगा उसका साइन होगा। ये सारे लोगों का साइन होगा, तो ये सेक्शन ए कंप्लीट हो जाता है। आप देखिए सेक्शन ए और बी लगभग सबके लिए मैंडेटरी ही है। अब इसी सेक्शन में आपको कुछ चीज़ें पहले वेरीफाई करनी होगी। इंश्योर चेक द फॉलोइंग, यानी कि वेरीफाई द लोड वेट, जो लोड है उसका कितना वेट है उसको वेरीफाई आपने किया है नहीं किया है, यस या नो करना है, तो हमने वेरीफाई कर लिया। Verify lifting point, lifting point क्या होगा, वेल्डेड लग डिटेल्स वगैरह है कुछ तो आपको करने हैं, तो हाँ हमने कर लिया है। चूज प्रॉपर सीलिंग कैपेसिटी, अब जितना लोड है उसी के अनुसार सीलिंग कैपेसिटी होगा, तो एज़ पर द जो lifting प्लान है उसके अनुसार सीलिंग मान लेते हैं हमारा टेन टन का है या ट्वेंटी टन का है, जो भी आप चुन लीजिए। उसके बाद जो है आपको lifting से पहले ground compaction and underground capacity, underground consideration करना है, यानी कि ग्राउंड कॉम्पैक्ट है कि नहीं, क्योंकि क्रेन उसी के ऊपर आएगा तो लोड उसके ऊपर आएगा, तो अगर उसकी कैपेसिटी नहीं होगी तो क्या होगा, क्रेन पलट जाएगा।
और ग्राउंड के अंदर कुछ मान लेते हैं ड्रेनेज वगैरह रहेगा तभी उसके ऊपर क्रेन रखेंगे तो वो क्या होगा कि ड्रेन टूट जाएगा और क्रेन कोलैप्स हो जाएगा। तो ग्राउंड कंसिडरेशन भी हम लोगों को करना है, underground consideration. Visual condition inspection यानी कि रिगिंग एंड जो इक्विपमेंट है उसका विजुअल इंस्पेक्शन करना है, चेकलिस्ट भर लीजिए कि सारी चीज़ ठीक है। Install edge protection and secure ceilings. Next है balance the load. Load balance कैसे होगा, तो आपको सेंटर ऑफ ग्रेविटी वेरीफाई करना है, क्योंकि सेंटर ऑफ ग्रेविटी वेरीफाई करते हैं ना तो जस्ट सेंटर ऑफ ग्रेविटी के ऊपर ही क्रेन का हुक लगाते हैं। इससे क्या फ़ायदा होता है कि लोड जो है एकदम बैलेंस रहता है, कहीं भी इधर उधर नहीं जाता। नहीं तो आप जैसे ही उठाएंगे और सेंटर ऑफ ग्रेविटी और जो क्रेन हुक की लाइन है और अलग अलग रहे, जो लोड सेंटर ऑफ ग्रेविटी की तरफ भागता है। टैगलाइन का यूज़ करना है, क्यों? क्योंकि ताकि हम उस लोड को बैलेंस कर पाएँ। बैरिकेड लिफ्ट एरिया, जहाँ भी लिफ्ट करेंगे वहाँ पे बैरिकेड तो करना ही पड़ेगा, और वर्किंग अंडर सस्पेंडेड लोड ये आपको अलाउड नहीं है, तो ये आपको देख लेना है। तो इस तरीके से आपको ये सारी चीज़ें, ये कंडीशन है, अब मीट होना है lifting के पहले। अब बात आती है सेक्शन बी की। सेक्शन बी में आप देख रहे हैं कि स्केचेस हैं, यानी कि आपको जो लोड उठाना है उसका स्केच यहाँ पे होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही हो, एक सिंपल है, यानी कि sketch the load and include the following. क्या क्या उस स्केच में लाना है? Weight and centre of gravity, ये तो वेट हो गया, सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ है, तो यहाँ है, आपको ऐसे करके मार्क करना है। Describe any obstruction to be avoided, ऊपर में मान लेते हैं कोई पे ऑब्स्ट्रक्शन है, है ना, तो आपको वो देखना है कि यहाँ पे कोई ऑब्स्ट्रक्शन है इतना ऊपर में, तो अवॉइड करना है। List of the rigging tool use including number of ceiling, angle of the ceiling and D cycles. तो जो आपको लिफ्ट करेंगे सामान उसमें जो लगाएंगे तो उसमें सारे चीज़ें उस स्केच में दिखा देंगे, ठीक है। ये कैसे दिखाएंगे मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ, उससे क्लियर हो जाएगा। उसके बाद who determine the weight of the load, कौन इस लोड का वेट डिटरमिन किया, कैसे किया, ठीक है, ये दोनों चीज़ें आपको देना है। तो आ, कौन किया तो उसका नाम दे देते हैं, ठीक है। और how does the exact load verified, तो मैंने ड्राइंग से देख के किया, मैंने उसका वॉल्यूम निकाल के किया, तो यहाँ पे मान लेते हैं एज पर द ड्राइंग, ठीक है। अब आप जो भी है वो आप चीज़ें देख लीजिए। इस तरीके से आप मेंशन कर सकते हैं। जैसे आप ये पिक्चर देख पा रहे हैं, इसमें देखिए सीलिंग का एंगल 90 है, ये यहाँ है, ये वेट है, ठीक है ना, ये सारा चीज़ बूम लेंथ इतना हो रहा है। यहाँ पे देखिए सीलिंग का एंगल वगैरह सब मेंशन है। इस तरीके का स्केच आप बना सकते हैं। ये देखिए क्रेन साइट यहाँ पे हो रहा है, यहाँ से उठाना है सामान को, यहाँ रखना है। इस तरीके से आप स्केच बना सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे स्केच बनाया गया है, तो इस तरीके से आप स्केच बना सकते हैं। ये थ्री डी अगर देखें तो इस तरीके का स्केच आप बना सकते हैं।
उसके बाद सेक्शन सी, सेक्शन सी में क्या है, critical lift ऑथराइजेशन, यानी कि आपको क्रेन का मैन्युफैक्चरर भरना है, कौन से कंपनी की क्रेन है, क्रेन का model, registration number, total boom length, ठीक है, उसकी मैक्सिमम रेडियस क्या है, स्विंग डायरेक्शन क्या है, ये सब उसके मैनुअल में मिलेगा। बूम एंगल क्या है, मैक्सिमम lifting एलिवेशन क्या है, सब उसके मैनुअल में ये सारी डिटेल्स होती है। मान लेते हैं ये क्रेन का क्या है, स्पेसिफिकेशन है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको अपना भरना है, उसमें बहुत सारे फिटिंग लगते हैं, क्रेन के ऊपर बहुत सारे एडिशनल फिटिंग लगाते हैं ताकि हम उठा पाएँ। तो सारे का एक वेट होता है। जीप बूम एक्सटेंशन लगाएंगे अलग से तो उसका अलग वेट होगा, ऑक्सिलरी बूम हेड लगाएंगे वो अलग वेट होगा, ब्लॉक हेड बॉल लगाएंगे उसका अलग वेट होगा, क्रेन वायर रोप केबल होगा उसका अलग वेट होगा, रिगिंग होगा, रिगिंग के जो हार्डवेयर होंगे उसका अलग होंगे। और कुछ अलग से हम चाहें तो अलाउंस दे सकते हैं कि अननोन है तो उसको हम लोग एक टन दो टन जो भी आप अलग से वेट देना चाहें दे सकते हैं। तो ये एडिशनल लोड हो गया है ना। और क्रेन की रेटेड कैपेसिटी क्या है वहाँ पे वो देखना है, ठीक है। ये मान लेते हैं वन टन है, ये मान लेते हैं कि ये उसकी कैपेसिटी कितना बन रहा है ट्वेंटी टन। लोड वहाँ पे कितना उठा रहे हैं तो लोड मान लेते हैं हम उठा रहे हैं सिक्सटीन टन, ठीक है। टोटल लिफ्ट वेट कितना हो जाएगा तो वन प्लस सिक्सटीन यानी कि हम सेवेंटी टन, क्योंकि इतना तो वेट ही है और उसके ऊपर इतना ऑक्सिलरी यूज़ कर रहे हैं तो टोटल इतना हो जाएगा। क्रेन की कैपेसिटी निकालना है यानी कि हमारा डी बाई बी, तो डी कितना है सेवेंटीन और बी कितना है तो ट्वेंटी, तो इसका आप रेशियो निकाल लेंगे तो लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा आएगा, एटी फाइव परसेंट। तो अब हमको देखना है कुछ चीज़ें और चेक करनी है। क्या चेक करनी है, इलेक्ट्रिकल हैजार्ड। जहां आप लिफ्ट कर रहे हैं वहां पे ओवरहेड कोई इलेक्ट्रिकल पावर लाइन नहीं होनी चाहिए। अगर यस है तो उसमें certain distance, safe distance maintain करना है, नहीं तो आपको इलेक्ट्रिक्यूशन होगा। तो यहाँ पे उसका अगर है तो डिटेल्स देना है। ओवरहेड हैजार्ड, ऊपर में कुछ टकराने का रहता है ऑब्स्ट्रक्शन, वो चीज़ें आपको यहाँ पे मेंशन करनी है। अंडरग्राउंड हैजार्ड, जहाँ पे आप लिफ्ट करने जा रहे हैं वहाँ पे अंडरग्राउंड कुछ ऐसा है क्या, अगर नहीं है तो नो कर दीजिए, अगर यस है तो आगे बढ़िए। Soil on ground condition, crane site होगा, खड़ा होगा, वहाँ पे कंडीशन अच्छा होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा वो लोड को बियर नहीं कर पाएगा, तो आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद critical lift coordinator name and signature यहाँ पे होगा और डेट, ठीक है, ये क्लियर हो जाता है सेक्शन सी। सेक्शन डी में आप देखें तो पर्सनल लिफ्ट ऑथराइजेशन, किसी व्यक्ति को अगर हमको उठाना है मैन बास्केट के थ्रू तो ये सेक्शन डी उसी के लिए स्पेशल बना हुआ है। इसमें थोड़ा ज़्यादा हमको कंसिडरेशन करना होता है क्योंकि किसी आदमी को आप लिफ्ट कर रहे हैं तो ज़्यादा अच्छे से केयरफुली प्लानिंग नहीं होगा, अगर कुछ हो जाता है तो दिक्कत होगी। कोई मटेरियल में थोड़ा कम ध्यान देते हैं, कोई मैन की बात आती है तो ज़्यादा ध्यान देते हैं। तो इसमें भी सेम चीज़ है, वही भरनी है, क्रेन का मॉडल, क्रेन का manufacturer date, crane manufacturer, crane serial number या यूनिट, क्रेन ऑपरेटर का नेम और मैक्सिमम रेडियस क्या है, प्लेटफॉर्म और मैन बास्केट आईडी क्या है। आप मैन बास्केट का यूज़ करेंगे उसकी आईडी होती है। नंबर ऑफ ऑक्यूपेंट, इस मैन बास्केट में कितने लोग ऊपर जाएंगे। पर्सनल लिफ्ट सुपरवाइजर, ये कौन इसको सुपरवाइज कर रहा है, और crane rated capacity at maximum radius और maximum allowable lift 50% of A. हम जो लिफ्ट अलाउ करेंगे वो 50% ऑफ ए, यानी कि मान लेते हैं ये 10 टन हो रहा है तो ये 5 टन ही होगा, ठीक है। Platform weight and details, platform का कितना वेट है, मान लेते हैं कि 1 टन का प्लेटफॉर्म है तो वो सब डिटेल्स यहाँ पे लिखना है। Weight of the tool and occupant, उसमें कितना सामान जाएगा, तो मान लेते हैं 2 आदमी जा रहे हैं तो 2 आदमी का वेट हो गया 150, उसमें 2 आदमी जाएगा तो 2 आदमी का वेट हो गया प्लस टूल का वेट, वो दोनों चीज़ें यहाँ पे हमको डालना है। जो टोटल लिफ्ट वेट होगा वो बी प्लस सी, यानी कि प्लेटफॉर्म का जो वेट होगा और प्लस जो उसमें आदमी जाएंगे और जो टूल जाएगा वो, वो टोटल वेट होगा बी प्लस सी। ये must be less than 50% of the D, यानी कि जो हमारा वहाँ पे 5 टन हमारा कैपेसिटी बना था तो ये 2.5 टन होना चाहिए, यानी कि डी का 50%, यानी कि आप देख लीजिए क्रेन रेटेड कैपेसिटी का आप 25% ही आपको उठाना है, ठीक है। यानी कि अगर 10 टन है तो 2.5 टन से ज़्यादा नहीं लिफ्ट करना है एज पर दिस चेकलिस्ट। उसके बाद ऑक्यूपेंट का नेम, कौन-कौन लोग जा रहे हैं, तो मान दो ए एंड बी दो लोग जा रहे हैं तो उसका यहाँ पे नाम मेंशन करना है। ये सेक्शन डी कंप्लीट होता है। ये सारा चीज़ करने के बाद हमको आंसर करना है। अगर नो आता है तो आपको लिफ्ट को परफॉर्म नहीं करना है, अगर यस आता है तो आपको लिफ्ट परफॉर्म कर सकते हैं। जितना भी क्रेन है, जो भी क्रेन आप यूज़ कर रहे हैं उसका करेंटली ईयरली इंस्पेक्शन है कि नहीं, यानी कि उसका टीपीआई है कि नहीं, बिना टीपीआई के नहीं उठाना है क्योंकि ये तो लीगल रिक्वायरमेंट है। अगर पर्सनल प्लेटफॉर्म की बात आती है, मैन बास्केट की बात आती है, तो ये डिजाइन बाय इंजीनियर होना है और उसकी मैक्सिमम लोड कैपेसिटी डॉक्यूमेंटेड होना चाहिए, ठीक है। यस है तो आगे बढ़िए और अगर नो है तो आप यहीं पे इसको बंद करिए, पहले यस करिए फिर आप आगे करिए काम। Is the crane equipment with the positive lock means between the platform and the crane है कि नहीं, पॉजिटिव लॉक होना चाहिए किसके बीच में, प्लेटफॉर्म और क्रेन के बीच में, ठीक है। Does the weather meet all the acceptable condition, क्या क्या वेदर मीट करना है, तो विंड को जो स्पीड है वो 25 के इक्वल या लेस देन होना चाहिए, नहीं तो आपको नहीं करना है lifting. कोई बारिश नहीं आना चाहिए, नो रेन और अप्रोचिंग थंडर स्टॉर्म, बिजली कड़कना ये सब नहीं होना चाहिए। यस है तो आगे बढ़िए। 5, have the platform and crane been operated in the entire working area prior to lift personnel.
आपको मैन बास्केट का अगर यूज़ करना है तो आपको सबसे पहले उस एरिया में क्रेन को ऑपरेट कर लेना है ताकि पता चले कहीं कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। The following apply only to suspended platform, ये ध्यान दीजिए। सिक्स नंबर क्या कहता है, डज द पर्सनल प्लेटफॉर्म या man basket has documentation of current year inspection. अभी इस साल इंस्पेक्शन हुआ है कि नहीं, जो प्लेटफॉर्म है अगर है तो आप आगे बढ़िए, नहीं है तो पहले वो डॉक्यूमेंटेशन कराइए। Seven, have a load test 125% of the capacity of the personal platform. जो मैन बास्केट है ना उसमें उसका लोड टेस्ट कराना है। उसमें अगर मान लेते हैं उसकी कैपेसिटी 10 टन है तो उसमें 12.5 टन का लोड डाल के लोड टेस्ट करना होता है। और कितना मिनट के लिए उसको सस्पेंड करके रखेंगे, 5 मिनट्स के लिए उस पर लोड डाल के रखेंगे कि वो बियर कर पा रहा है कि नहीं। अगर ऐसा हुआ है तो यस करिए। उसके बाद 8, is the crane equipped with, crane में ये एंटी टू ब्लॉक और लिमिट स्विच डिवाइस होना चाहिए, अगर नहीं है तो आप लिफ्ट नहीं करना है। What are the alternative to the personal lift, आप जो मैन बास्केट का यूज़ करने जा रहे हैं उसका कुछ अल्टरनेटिव है क्या कि बहुत ज़रूरी है वही काम करना। अगर अल्टरनेटिव है तो आप यहाँ पे मेंशन करिए कि हम यहाँ पे एम ई डब्ल्यू पी का भी यूज़ करके कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, जो भी है आप यहाँ पे मेंशन करिए। तो why are they not being used, तो अगर कोई अल्टरनेटिव है तो वो क्यों नहीं यूज़ किया जा रहा है, वो यहाँ पे आपको मेंशन करना है। ठीक है, एक्चुअली मैन बास्केट का यूज़ करना ज़्यादा सेफ नहीं होता है, इसलिए कोई और अच्छा अल्टरनेटिव मीन्स हो तो उसको ज़्यादा यूज़ करे तो अच्छा है। जैसे हमारा जो मोबाइल एलिवेटेड वर्क प्लेटफॉर्म होता है, जे एल जी वगैरह यूज़ करते हैं। ये सारा कुछ होने के बाद date and time of the pre lift meeting, ठीक है, date and time of lift completed, personnel lift supervisor signature यहाँ पे होगा और यहाँ पे डेट डाली जाएगी, और final lift assessment and plan review and approval signature. अब ये चीज़ है, सब कुछ होने के बाद अप्रूवल के लिए जाएगा। ठीक है, ये date and time lift completed जो है वो कंप्लीट होगा तब भरा जाएगा। उसके पहले आप देखिए ये ऑथोराइज होगा, ऑथोराइज कॉन्ट्रैक्टर मैनेजर यहाँ पे उसको देखेगा और सब कुछ ठीक होने के बाद वो मैनेजर यहाँ पे साइन करके उसको ऑथोराइज करेगा, उसका डेट अपना डालेगा। अब अगर आप क्लाइंट के अंदर में काम कर रहे हैं तो उसके तरफ से भी इसका अप्रूवल मिलना चाहिए, तो यहाँ पे authorise client site incharge name and signature होगा और डेट होगा। अगर ये सब कुछ अप्रूवल मिल जाता है तो आप lifting कर सकते हैं, और अगर नहीं मिलता है तो आपको lifting नहीं करना चाहिए।
तो कैसा लगा आपको ये वीडियो, आप ज़रूर कमेंट करके बताएँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं Subscribe करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए जिससे उनका भी नॉलेज बढ़े। तो मिलते हैं अगले ऐसे ही वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। बाय।